एक बार एक गाउं में बार आ जाती है तो वहाँ पर सब लोग डूबने लग जाते हैं गाउं में बहुत बुरा हाल हो जाता है तो एक आदमी है उसको तैरना नहीं आता है वो अपने घर की छट पे जा करके घड़ा हो जाता है तो दिर दिरे पानी बढ़ने लग जाता है जब पानी उसकी छट तक पहुँच जाता है तो वहाँ पर एक नाव आती है एक रेस्क्यू बोट आती है उसको बचाने के लिए वो आती है कहती है कि बैठ जाओ अब ये पानी बढ़ने वाला है तुम्हारी छट भी डूप जाएगी थोड़ दिर में वो कहता है नहीं मुझे तो मेरा भगवान बचाएगा उसके बाद में पानी और उपर आ जाता है और पानी उसके यहां तक आ जाता है थोड़ दिर में एक हेलिकॉप्टर आता है वो हेलिकॉप्टर आकर करके उपर से लौट स्पीकर से बोलता है चीक चीक करके कि अभी भी वक्त है आ जाओ ये जो रस्थी हमने फैकी है इसको पकाड लो तो तुम बज जाओगे वो कहता है नहीं मेरे को इस रस्थी की जरुवती है मुझे मेरा भगवान बचाएगा वो डूब जाता है मर जाता है भगवान के पास में जाता है जा करके भगवान को बोलता है कि भगवान देखो मैंने आप पे इतना विश्वास किया और आपने मुझे नहीं बचाया तो भगवान खीच करके उसको थपड़ मारते हैं अब भगवान कहते हैं कि एक बात बता वो जो बोट भेजी थी वो किसने भेजी थी वो जो हेलिकॉप्टर भेजा था वो किसने भेजा था वो रस्षी फैकी थी वो किसने फैकी थी वो सब मैंने ही तो किया था अरे मूर्क तू भी तो कुछ कर तुझे भी तो अपना हाथ बढ़ाना पड़ेगा मैंने तुझे अपना हाथ दिया तो मेरा हाथ तो पकड़ कम से कम तो अंद विश्वास से काम नहीं चलता है यही फर्ख है अंदविश्वास में और विश्वास में विश्वास क्या है कि मैं अपनी तरसे कभी किसी के साथ में कुछ गलत नहीं करता हूँ मैं अपनी तरसे अपनी पूरी मेहनत कर रहा हूँ मैं सब कुछ सही कर रहा हूँ तो मेरे साथ में गलत कैसे हो सकता है बगवान बेठा तो है ये विश्वास है अंद विश्वास क्या है कि मैं कुछ ना करूँ जो करेगा बगवान करेगा ये आलसी पन है कि आप एक्जाम की त्यारी करो नहीं और बोलो भगवान को कि यह बगवान पास करा दे, यह क्या है, यह सिर्फ आलसी पनी नहीं है, धोका धड़ी है, कि यह बगवान यह मैं 11 रुपे का अभी प्रिशाद चढ़ा रहा हूं, अगर मैं पास हो गया तो 101 रुपे का चढ़ा हूं, मतलब क्या बगवान को रिश्व में हैं, तो बिल्कुल ठीक है, लेकिन आप अपना काम नहीं कर रहे हो, और कह रहे हो कि सब कुछ तेरे हाथ में है, तो आप चाते हो कि आपका काम भी कोई और करे, तो यह धोका धड़ी है,